हेलो गाइज वेल्कम टो एसकर डिजाइन आज हम देखेंगे 16 फिट 6 इंच बाई 50 फिट में डिजाइन किये गए एक इलक्ट्रोनिक शोरूम को जैसे कि आप देख पा रहे हैं फ्राण में हमारा फूट पाथ है और हमारा ग्राउंड फूर प्लान है ऐसा यह टिपिकल फ्ल इसलिए वीडियो को लास टक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए हमारे ताकि हम ऐसे वीडियो लाते रहे तो चलिए गाइस देखते हैं इसको हमने डिजाइन किस तरह किये तो फृट में हमारा स्टेप्स रहेंगे जो में डोर रहेंगा हमारा यह आपे पांच फि किया था तो जैसे कि आप देख पारे साइड में हमारे ग्लास कबर्स है और प्रोडक्ट शो के लिए हमने सेंटर में और रेक के सामने टेबल अरेंज किया है और एंड में हमारा उपर जाने के लिए इस्टेडगेस है तो यह तीन फ्लोर का टिपिकल प्लान रहेंगा इस तो गाइस चलिए इसका देखते हैं 3D एलिवेशन किस तरह का है तो गाइस दिस इस 3D एलिवेशन जैसे कि आप देख पार है इस प्रोजेक्ट को हमने टोटल ही 3D में डिजाइन किया है विट मॉडर्न लुक के साथ में फ्रंट में हमारा एंटरंस डोर है एंड जो ग्ला प्रोजिक मटरियल से इसको कवर किया है फ्रंट में अंदर में हमारा सिलिंग एरिया विद प्योपी डिजाइन से है जो के रोड से हमें इस तरह का दिखाई देंगा जिसे कि आप देख पा रहे हैं अचैंश से हमारा लास में इस टरेक हैस था इस प्रोजेट को हमने अभी 3D में नहीं डिजाइन किया है क्लाइन की रिक्वार्मट कि अगार्डिंग हमने सरी इसको एक्स्टिरियर में डिजाइन किया है तो चलिए गाइस देखते हैं इसका रेंडरिंग आफ्टर रेंडरिंग ये मॉडल कैसा दिखता है वो आपको दिखाएंगे तो चलिए देखते हैं इसका रेंडरिंग 3D image तो गाइस इस आफ्टर रेंडरिंग व्यू जैसे कि आप देख पा रहें विद गार्डन विद ग्लास मैश एंटरंस दोर विज सम कंपोजित मुट्रियाल एंड लाइटिंग इफेक्ट आपको अंदर का इसका व्यू दिखाई दे रहा हूंगा सिदिंग डिजाइन या तो गाइस इसी तरह की वीडियो हम लाते रहेंगे चैनल को सब्सक्राइब करिए और आपको आपका घर या कोई भी आर्किडेक्ट्र डिजाइनिंग से रिलेटेटिट वर्क हो तो हमें जरूर कॉंटेट करिए थैंक्यू